नेहाभिक्रमनाशोस्ति
नेहाभिक्रमनाशोऽस्ति
प्रत्यवायो न विद्यते
प्रत्यवायो न विद्यते।
स्व अल्पस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात्।
त्रायते महतो भयात्।
यस, तो देखिए यहाँ पर भगवान बता रहे हैं, ये बहुत ही होप गिविंग वर्स है हम सब भक्तों के लिए, जो लोग भक्ति में तो जुड़े हैं लेकिन पूर्णतया अभी तक हम उतने निपुण नहीं हुए हैं, लेकिन फिर भी तो भगवान क्या बोल रहे हैं, नेहा विक्रम नाशोस्ति। इस पाथ में जो भी व्यक्ति इस, आ, धर्म के मार्ग में चल पड़ा है, जो भी इसके नियमों का पालन करना है, करने का प्रयास कर रहा है, तो उस व्यक्ति का कोई भी नुकसान नहीं है। In this endeavour there is no loss. हाँ, एंडेवर बोल रहे हैं भगवान यहाँ पर। तो यहाँ पर जो अभिक्रम का मतलब है एंडेवर, नेहा अभिक्रम, अभिक्रमा। तो इस पाथ में प्रत्यवायो न विद्यते, और इस पे कोई भी नुकसान नहीं होने वाला। इसका मतलब है कि कोई व्यक्ति जितना भी भक्ति कर लेगा वो उसका परमानेंट एसेट है, उसको कोई से छीन नहीं सकता। जैसे भौतिक संसार में हम पैसा कमाते हैं तो आपके पास 5 लाख 10 लाख रुपया है, लेकिन वो कभी भी जा सकता है, या तो खर्चा हो जाएगा, या मान लो कहीं लॉस हो जाएगा, कोई चुरा सकता है, ये पॉसिबिलिटी है। तो हम जितना कमा के रखें वो हमेशा ही हमारे साथ रहेगा, ये ज़रूरी नहीं है। हाँ, हम इतिहास भी देखें कि बहुत सारे लोग करोड़ों कमाए हैं लेकिन बाद में पूरा सब कुछ चला गया, ऐसा होता है। लेकिन भक्ति मार्ग में जब हम ये जो हम कमा रहे हैं हर दिन मंगल आरती करके, जपा करके, गीता का श्लोक पढ़ करके, भगवत भक्तों का संग करके, भगवान की सेवा करके, इसमें कोई लॉस नहीं है, इसमें कभी भी हानि नहीं आ सकती है। दिस इज, यही एक चीज़ है जो चीज़ एटलीस्ट मेरे लिए बहुत कन्विंसिंग था भक्ति करने के लिए। There is no loss in this. ये श्लोक बहुत इंपॉर्टेंट है। और तो और छोड़िए, भगवान क्या बोलते हैं, स्व अल्पम, अल्पम मतलब कम, स्व मतलब और कम, हाँ मतलब स्व अल्पम वेरी लिटिल अप्यस्य धर्मस्य, इस धर्म के मार्ग में कोई थोड़ा सा भी प्रयास करता है तो उसका रिजल्ट क्या होता है, त्रायते महतो भयात। महतो भयात, भयात मतलब फियर या डेंजर, तो ब-, महतो बहुत बड़ा महान डेंजर से भी त्रायते मैं बचा देता हूँ, भगवान बोलते हैं। तो इसमें श्रीला विश्वनाथ ठाकुर कह-, कहते हैं कि इस महत्व भयात का मतलब क्या है कि भगवान आपको अगले जन्म में किसी पशु योनि या अधम योनि में जाने से बचा देंगे कोई व्यक्ति। इसलिए प्रभुपाद जी कहते थे कि अगर कोई व्यक्ति मेरे गीता को टच भी कर ले, खाली जो लिखे हुए गीता भगवता को टच भी कर ले, पढ़ना तो दूर की बात है, तो उसको ह्यूमन फॉर्म ऑफ लाइफ मिलेगा, गारंटीड है, ऐसा प्रभुपाद जी ने कहा था। तो इसीलिए ये इतना सुगम पाथ है। इसलिए हम लोग जब हर दिन भक्ति करते हैं, हम लोग को हर दिन सोचना चाहिए कि कुछ भी हो जाए, आज अगर मैंने सोलह माला किया या आज मैंने थोड़ा सा भगवान की सेवा करी या कोई गीता का एक श्लोक पढ़ा या भक्तों का संग किया, मंदिर के दर्शन किए, तो एटलीस्ट मेरा आज का दिन सफल हो गया और आज का जो मेरा किया हुआ भक्ति वो ऐड हो गया मेरे उसमें। तो कभी-कभी हम माइंड मन से डाउन होते हैं, कभी अप होते हैं, लेकिन एक चीज़ याद रखिए, भक्ति कभी छोड़ने छोड़ना नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए। करते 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 ये ऐड ऑन होते जा रहा है, होते जा रहा है, होते जा रहा है, और जब इसका फल पूरा फलित रूप होकर आएगा तो इतना आपको इतना इंटरेस्ट, रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा है इसमें, तो आपको इतना इंटरेस्ट होकर मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। और देखिए हमारे जीवन में कई बार आप देखते हैं कि भगवान हमको कैसे बचा देते हैं। हम एकदम नियर एक्सीडेंट हो रहा होगा बच जाते हैं, या बहुत सारी चीज़ों से हम बच जाते हैं। ये भगवान की कृपा है क्योंकि हम भक्ति में जुड़े हुए हैं। तो बहुत सारे कष्ट हमारे जीवन में आने का था, लेकिन भगवान उसको जस्ट ऐसे ही पार कर दे रहे हैं, थोड़ा सा कुछ परेशानी दे करके। तो ये है भक्ति का फ़ायदा। आप अगर टेन परसेंट भी कर पाए इस जन्म में, नो प्रॉब्लम, नेक्स्ट जन्म इलेवन परसेंट से स्टार्ट करोगे तो एटलीस्ट हमारा जो है एक होप तो है कि हम लोग मार्ग में जुड़ गए हैं। Even though we don't, we are not able to complete this life, हम मर मार्ग पे। श्री जीव गोस्वामी कहते हैं कि जो लोग सीरियसली भक्ति में लग गए हैं, तीन जन्म में उनका उद्धार होना निश्चय है। तीन जन्म का वो बोलते हैं कि तीन जन्म तक लेने के बाद वो भक्ति में पूरा पूर्ण हो जाएगा, हो जाएगा। तो ये भी बहुत बड़ा है। हम करोड़ों जन्म से भटक रहे हैं इस दुनिया में, संसार में। इस जन्म में हमें प्रैक्टिस करके कंप्लीट करना है, ये हमारा गोल है। बट इन केस कुछ कारणवश नहीं हो पाया तो कोई निराशा की बात नहीं है, क्योंकि हमारी भक्ति का कोई नुकसान नहीं होने वाला। इसका अनेक उदाहरण है, भरत महाराज है ना, अजामिल, तो ये सब अनेक उदाहरण है जो लोग की भक्ति का कोई नाश नहीं हुआ, भगवान बचा के रखते हैं उसको, वो इटर्नल बैंक अकाउंट है। तो ये श्लोक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद कीजिए, प्रीचिंग में बहुत हेल्प आता है ये, हाँ, इस two point forty. Thank you, Hare Krishna.
यदा यदा हि धर्मस्य।